जब एकदम अचानक से प्लान बना तो मुझे यकीन नहीं हुआ कि हम Manali जा रहे हैं। वहाँ की ठंडी ठंडी हवा, वहाँ के सुंदर पहाड़ देखने का बहुत मन था, तो हमारा एकदम से प्लान बना तो हम निकल गए Manali के लिए। जब वहाँ पहुँचे तो हमें लगा था कि हम हर जगह घूमेंगे, पर हमें ये नहीं पता था कि हमारे ये ट्रिप बहुत ही भयानक मोड़ लेने वाली है। अगले दिन जब हम सुबह उठे तो हम मार्केट घूमने निकल गए। मार्केट घूमते घूमते मेरे एक दोस्त को ख्याल आया कि किसी से पूछते हैं यहाँ पे कोई हॉन्टेड जगह है। तो हम ऐसे ही मार्केट में घूमते घूमते वहाँ के लोकल लोगों से पूछने लगे। एकदम से एक बंदे ने बोला, यहाँ पे एक ऐसी सड़क है जहाँ पे दिन ढलने के बाद कोई नहीं जाता। तो हमें लगा चलो घूम के आएंगे, भूत वूत कुछ नहीं होता, एडवेंचर होगा, रात में ट्रैकिंग भी हो जाएगी। जैसे ही सूरज डूबा हम आगे निकल गए। हम धीरे धीरे आगे बढ़ने लगे। जैसे ही उस रोड पे पहुँचे तो वहाँ पे ठंडी हवा चल रही थी। वहाँ पे कोई बंदा भी नहीं था, ना ही कोई जानवर था। हम धीरे धीरे और आगे बढ़ते रहे। एकदम से जो पहले आसान लग रहा था, एकदम से वो बिल्कुल घुप अंधेरा हो गया। चांद की रोशनी भी बहुत मुश्किल से वहाँ तक पहुँच रही थी। ऐसा लग रहा था कि जैसे हमारा दम घुट रहा हो। एकदम से हमारे को ऐसा लगा कि वहाँ पे कुछ है। तो देखा था कि वो चांद की हल्की सी रोशनी पड़ रही थी, इसलिए हम सब बहुत डरे हुए थे। हमारी हार्ट बीट बहुत तेज़ हुई हुई थी। हम फिर भी धीरे धीरे आगे बढ़ते लगे। एक जगह ऐसे आई जिसके आगे चांद की रोशनी बिल्कुल ही बंद हो गई थी। हम फिर सबने वहाँ पे रुक के सोचा कि आगे बढ़ना चाहिए या नहीं बढ़ना चाहिए। जैसे हम बात कर ही रहे थे, एकदम से हमें दूर से कुछ आवाज़ सुनाई दी कि जैसे हमें कोई बुला रहा हो। पहले तो हमें लगा कि ये हवा की आवाज़ है, पर वहाँ पे कोई इतनी तेज़ हवा भी नहीं थी। तो हम धीरे धीरे आगे बढ़ने लगे। वहाँ पे बहुत मोड़ आए तो एकदम हम आगे चलते चलते एक जगह हमें पुरानी हवेली दिखाई दी। उसकी खिड़कियाँ टूटी हुई थी, दरवाजे भी बिल्कुल टूटे हुए थे। हमने कहा चलो यहाँ पे जाके देखते हैं, शायद यही वो जगह है जिसकी लोग बात करते थे। जैसे ही हम अंदर घुसे उस हवेली के, एकदम से वहाँ का एटमॉस्फेयर बदल गया। हवा बिल्कुल एकदम ठंडी सी हो गई थी। सांस लेने में भी ऐसा लग रहा था जैसे बहुत ठंड हो गई है। हम जैसे पैर रखते तो अजीब सी फ्लोर से आवाज़ें आ रही थी। ऐसे लग रहा था ये अभी टूट के हमारे ऊपर ही गिर जाएगा।
हम जैसे ही थोड़ा आगे बढ़े, हमें लगा कि ऐसे हल्की सी लाइट सी जल रही है। हम जैसे ही आगे बढ़ रहे थे, एकदम से कोई परछाई सी दिखाई दी। हम सारे बहुत ज़्यादा डर गए थे। हम जैसे ही पीछे मुड़े तो हम रास्ता ढूँढने लगे जहाँ से हम आए थे, पर हमें वो दरवाज़ा ही नहीं मिल रहा था जहाँ से हम उस पुरानी हवेली के अंदर आए थे। हम बहुत ज़्यादा डर गए थे। हम रास्ता ढूंढते जा रहे थे, ढूंढते जा रहे थे, पर मिला ही नहीं। तो ऐसे लग रहा था कि जैसे कई दिन बीत गए हैं। हमें बहुत ज़्यादा भूख और प्यास भी लग रही थी, पर वो हमें वहाँ पे कुछ भी नहीं मिला। तो एक एक और कमरा हमें मिला जो थोड़ा अलग था। वहाँ की दीवारें भी कुछ बाकी कमरों से ठीक ठाक सी थी। तो हम वहाँ पे जाने लगे तो एकदम से ऐसा लगा कि वो टूट के गिर गया है। फिर एकदम से जैसे ही हमने आँख झपकाई तो वहाँ पे कुछ भी नहीं था। हमारे कानों में अजीब सी आवाज़ें गूंज रही थी, जैसे कोई हमसे बात करने की कोशिश कर रहा हो। जैसे ही हम पीछे मुड़ते हैं तो हमें एक परछाई सी दिखाई देती है और एकदम से मैं बेहोश हो जाता हूँ। और जब मेरी आँख खुलती है तो मैं अपने होटल रूम में होता हूँ और बिल्कुल पसीने से भीगा हुआ, मेरे दिल की धड़कन बहुत तेज़ थी और मेरे दोस्त भी आसपास सो रहे थे। थोड़ी देर बाद मुझे ये पता लग गया कि मैं सपना देख रहा था, पर आज तक मुझे यही लगता है कि वो सपना नहीं था, वो बिल्कुल हकीकत थी। तो जैसे ही मैं नींद से उठा, मैंने सबसे पहले अपने दोस्तों को जगाया और उनको बोला, चलो यहाँ से, मुझे यहाँ नहीं रहना। तो दोस्त कहने लगे कि हम दो दिन पहले ही तो आए हैं, एकदम से तुझे क्या हो गया? मैंने कहा, नहीं, मुझे यहाँ नहीं रहना। और हम वहाँ से बस पकड़ के वापस दिल्ली आ गए। दोस्तों, आप कमेंट करके बताएं कि आपको क्या लगता है, ये कहानी एक सपना थी या ऐसा सच में हुआ था और हम एकदम से वापस सपने की तरह जागे। आप कमेंट करके ज़रूर बताना।